दोस्तों अगर आप भी कोरोना वाइरस की वैक्सीन का बहुती बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं तो इस वीडियो को अभी दिल से लाइक कर दीजिए दोस्तों जैसे जैसे कोविन नाइटीन के टीके का परिक्षर तेज गती से आंगे बढ़ रहा है भारती बाजार में 2021 की शुरुआत में एक सफल वैक्सीन उपलब्द हो जाने की उम्मीद भी बढ़ रही है जिहां जैसा कि आप सभी को पता होगा कि भारत में इस समय तीन वैक्सीन पर काम चल रहा है इसी पर बर्निस्टीन की एक रिपोर्ट में ये कहा गया है कि वैश्वे के सर पर चार संभावे टीके हैं जिने 2020 के अंत तक या 2021 की शुरुआत में स्विक्रिती मिल जाने के अनुमान है सबसे खुशी की बात तो यह है कि ये चार वैक्सीनों में से दो वैक्सीन भारत की ही है रिपोर्ट के अनुसार भारत की दो वैक्सीन के लिए सुरक्षा तता प्रतिरिक्षा प्रतिकरिया की छमता बढ़ाने में पहले और दूसरे चरल के परिक्षड काफी भरोसे मंद लगते हैं हम इस पर पूरी तरह से सुनिश्चित हैं कि भारत में 2021 की पहली तिमाही में भारत में एक वैक्सीन बातार में उपलब्द हो सकती है रिपोर्ट में ये कहा गया है कि टीके की कीमत प्रती खुराक 3-6 डॉलर हो सकती है लेकिन जैसा कि भारत सरकार ने कहा है कि वो देशवाशियों को मुफ्त में टीका लगाएगी ऐसे में ये वैक्सीन कुछ समय बात पूरी तरह से निश्यल भी हो सकती है इसके लावा दुस्तों हर दिन भारत का रिकवरी रेट बढ़ता ही जा रहा है अब ये 78% के करीब पहुँच चुका है ऐसे में ये भी माना जा रहा है कि 15 सितंबर तक रिकवरी रेट 85 या 90% तक भी पहुँच सकता है ऐसे में दुस्तों ये हम सबी के लिए बहुती बड़ी खुश खबरी है इसी बात पर इस वीडियो को एक लाइक तुक करी दीजिए और साथ ही साथ नीचे कमेंट में जैहिंद भी जरूर लिखिएगा अब दुस्तों आपको बता दें कि रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि वैक्सीन बनने के बाद इसका भारी मातरा में प्रोड़क्शन करना भी एक बड़ी चुनोती होगी हालकि इसमें भी अच्छी खबर ये है कि भारत के पास बड़े इस्तर पर टीका करल करने का पूरा अनुवा हो है जिहां इससे पहले 2011 में भी भारत इतने बड़े इस्तर पर पोलियो की वैक्सीन बना चुका है बर्निस्टीन की रिपोर्ट के अनुसार उनका मानना है कि शुरुआत में टीके स्वास कर्मियों और 65 वर्से अधे कुमर वाले लोगों आदी जैसे सम्वेदेशील वर्ग को अपलब्द कराये जाएंगे इनके बाद टीके आवश्यक से वाउ में लगे लोगों तथा आर्थिक रूप से गरीब लोगों को दिये जा सकते हैं रिपोर्ट के अनुसार नोवावेक्स का टीका आक्सफोर्ड वाले की तुलना में काफी बहतर परिणाम दे रहा है दोनों ने पहले दो चरणों में अच्छे परिणाम दिये हैं और अब तीसरे चरण में हैं इनके लिए एक वक्ती को 21-28 दिन के अंतराल में दो खुराक देने की जरूरत होगी उन्होंने कहा है कि सीरम इंस्टीट ओफ इंडिया पहले टीके को पेश करने के लिए पूरी तरह से तयार है सीरम इंस्टीट ने एजडवा आक्सफोर्ड और नोवावेक्स दोनों के साथ उनके संभाविट टीके के उतपादन का करार किया हुआ है उसके पास प्रोटीन सब यूनिट और वाइरल वेक्टर दोनों तरह के टीके की उतपादन की च्छमता है जरूरत पढ़ने पर दोनों प्रकार की च्छमता को बदल कर किसी एक को और बढ़ाया जा सकता है उन्होंने आंगे ये भी कहा कि सीरम इंस्टिटूट एक अरब खुराग की अतरिक्त च्छमता पर भी काम कर रहा है हमारा अनुमान है कि 2021 में 60 करोड खुराग और 2022 में एक अरब खुराग बना सकेंगे इन मेंसे 2021 में भारत के लिए 40-50 करोड खुराग उपलब्द रहेगी इसके अलावा भारत की तीन कम्निया जायडस, भारत बायोटेक और बायोलोजिकल एबी अपने टीके पर काम कर रही है ये टीके पहले और दूसरे चलड के परी नाम में है बर्निस्टीन ने ये अनुमान लगाया है कि भारत का टीका बाजार वित वर्ष 2021 में 6 अरब डॉलर का हो सकता है अब दोस्तों आपको बता दें कि भारत में कोविन-19 की फिलहाल 3 वैक्सीन का ट्राइल चल रहा है देश की दूसरी सौदेशी वैक्सीन जायडस केडिला की जाइकोबी की हुमें ट्राइल में 1048 लोग शामिल है इसको बनाने वाली कमजी जायडस केडिला को उम्मीद है कि इसका ट्राइल अगले साल फरवरी या मार्च तक पूरा हो सकता है और अगर ये सही रहा तो कमपनी इसका उत्पादन पहले ही शुरू कर सकती है दोस्तों कोरोना वाइरस महामारी जल्द से जल्द कत्म हो जाए इसके लिए दुनिया भर के वैग्यानिक वैक्सीन बनाने के काम में जुटे हुए है कई देशों में वैक्सीन के ट्राइल अंतिम चेरण में हैं जिसमें अमेरिका की मौडरना वैक्सीन भी शामिल है अब इस वैक्सीन को लेकर भी एक बड़ी खुश खबरी सामने आ रही है जहां इस वैक्सीन को बनाने वाली कमपनी मॉर्डरना इंक ने ये दावा किया है कि ये बुजरगों पर भी उतना ही इसर करती है जितना की युवाओ पर बुजरगों पर किये गए ट्राइल में इसके उत्साह जनक परिणाम देखने को मिले हैं कमपनी ने वैक्सीन के शुरुआती ट्राइल का डाटा जारी कर ये खुश करने वाली जानकारी दी है कमपनी के मताबक पहले चरण के ट्राइल में इस वैक्सीन ने निट्रिलाइजिंग एंटी बॉडी की काफी जादा मात्रा पैदा की बुजरुगों को वैक्सीन की खुराग देने पर उनके इम्यून सिस्टम में रिस्पॉंस पैदा होने के कई सबूत मिले हैं ये ट्राइल 20 लोगों पर किया गया था कमपनी का ये कहना है कि वैक्सीन से पूरी तरह से सकरात्मक नतीजे सामने आएं हैं और इस वैक्सीन को भारी मात्रा में बनाने के लिए हमने पूरी तयारी कर ली है ऐसे में दोस्तों अब ये माना जा रहा है कि सितंबर के महीने में अमेरिका की ये वैक्सीन पूरी तरह से तयार हो जाएगी और अगर ऐसा होता है तो ये हम सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुश खबरी है क्योंकि भारत को अमेरिका से वैक्सिन लेने में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी क्योंकि हम सभी जानते हैं कि भारत और अमेरिका के बीच के रिष्टे काफी गहरे हैं इसी पात पर दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक तो करी दीजिए और साथी साथ नीचे कमेंट में जैहिंद्वीज जरूर लिखिएगा अब दोस्तों आपको बता दें कि कमपनी का ये कहना है कि शुरुआती चरल के नतीजे खुश करने वाले हैं क्योंकि ऐसा माना जा रहा था कि वैक्सीन का असर युवाओ की तुलना में बुजरुगा पर कम होगा लेकिन इसके नतीजों से ऐसा देखने को मिला है कि 55 साल से जादा की उमर के लोगों में एंटी बॉडी इस तर युवाओ में पैदा होने वाले इस तर के समान ही था कंपरी के मताबिक जिन लोगों को वैक्सीन की डोस दी गई थी उन में इसे देने पर बुखार ठंड दर्द और ठकान जैसे साइड इफेक्स तो देखे गए थे लेकिन उन पर इसका कोई भी गंबीर साइड इफेक्स नहीं देखा गया था ऐसे में ये माना जा रहा है कि ये वैक्सीन बज़र्गों को भी कोरोना से खत्रे से बचाएगी तो कि बज़र्गों को इससे सबसे जादा खत्रा है हलाकि दोस्तो फिलहाल मौडना की इस वैक्सीन का तीसरा यानी अन्तिम चरण का ट्राइल चल रहा है इसमें 30,000 लोगों को शामल किया गया है और जल्द से जल्द ये ट्राइल भी पूरा होने की उम्मीद जताई जा रही है और सितंबर के महीने में वैक्सीन तैयार होने के दावे भी किये जा रहे है इसके अलावा दोस्तो अब आपको बता दें कि अमेरिकी अकवार वशिंटन पोश्ट ने एक दावा किया है कि चीन लोगों पर प्रायोगातमत तोर पर कोरोना वैक्सीन का इस्तमाल करने वाला पहला देश है जिहां चीन ने जुलाई के अंत में ही इस वैक्सीन को उच्च जोकिम दर वाले समूहों से आने वाले लोगों को दिया था और यदी अखवार का ये दावा सच है तो चीन ने रूस से तीन हपते पहले ही अपने लोगों को वैक्सीन दे दी थी चीन और रूस की वैक्सीन में इस बात की समानता है कि दोनों ने ही ओफिशल ट्राइल्स को पार नहीं किया है चीन के स्वास्त अधिकारियों ने शनिवार को ये बताया था कि उन्होंने कुछ स्वास्त कर्मियों और सरकारी उगहमों से जुड़े कर्मचारियों को जुलाई के आखर में ही आपात कालीन प्रयोग के तहट वैक्सीन की खुराग दी थी पूरी दुनिया में इस समय वैक्सीन को बाजार में लाने वैक्सीन के विकास उसके ट्राइल को लेकर विवाद हो रहे हैं यही वज़ाए है कि कई सारे देश प्रोटोकॉल को छिपा कर अपनी वैक्सीन दुनिया के सामने लाना चाहते है बीजिंग की तरफ से ये गोशना पिछले हफते एक कूटनितिक विवाद के सामने आई है ऐसे में दुस्तों आपको क्या रगता है जिस सरा से चीन ने दुनिया से छिपाते हुए एक महीने पहले ही वैक्सीन देने का दावा किया है क्या उसके पीछे भी कोई साजिस हो सकती है या नहीं अपनी राए नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा इसी भी जोस्तों एक और बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है जिहां कोरोना वाइरस के मुद्धे पर चीन से भिढ़ने वाले औस्ट्रेलिया ने भी वैक्सीन तयार कर ली है डेली मेल की रिपोर्ट के मताबिक इनसानों पर किये गए शुरुवाती ट्राइल में वैक्सीन का कोई भी साइड इफेक्ट सामें नहीं आया है औस्ट्रेलिया महज धाई करोड की आबादी वाला देश है पिछले माईने ही कुईसलेंड यूनिवेस्टी और बायो टेक कंपनी सी एसल ने ब्रिस्बेन के 120 वालेंटियस को वैक्सीन की खुराग देना शुरू किया था प्रोजेक्ट पर काम कर रहे एसोसियेट प्रोफेसर कीग्स चैपल ने कहा कि यूरोप में इस वैक्सीन का ट्राइल जानवरों पर भी किया गया और वो भी पूरी तरह से सफल रहा है वेग्यानिकों का कहना है कि आउस्टेलिया के ब्रिस्बेन में हुए इंसानी ट्राइल में कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिला है बता दे कि कोरोणा वायरस को लेकर दुनिया भर में इनसानों पर 17 वैक्सीनों के ट्राइल शुरू हुए है और आस्टेलिया में हुआ ट्राइल उन्हीं में से एक था ऐसे में दोस्तों अब वैक्सीन तयार करने की लिस्ट में आस्ट्रिलिया ने भी अपना नाम दर्च करा लिया है इसी बात पर दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक तो करी दीजिये और साथी साथ नीचे कमेंट में बताएं कि आस्टेलिया की ये वैक्सिन तयार होने से आप खुश हैं या नहीं अब दोस्तों अगर हम बात करें कि भारत को आस्टेलिया की ये कोरोना वैक्सिन कब तक मिल सकती है तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देश में किसी भी बाहरी देश की कोरोना वैक्सीन को लाने से पहले उसका ठीक तरह से परिक्षड किया जाना सबसे एहम हिस्सा है। बारत में विदेशी वैक्सीन को लाने से पहले उसका फेस 2 और फेस 3 ट्रायल किया जाता है इसकी मजूरी DGCI यानि ड्रक्स कंट्रोलर जनरल आफ इंडिया दोरा दी जाती है वैक्सीन के फेस 2 और फेस 3 के सफल ट्रायल के बाद इसे हरी जंडी दी जा सकती है और ये प्रक्रिया देश में बाहर से आने वाली हर वैक्सीन के साथ अपनाई जाती है डेली मेल की रिपोर्ट के मताबिक दुनिया भर में 130 वैक्सीनों पर काम चल रहा है लेकिन आस्टेलिया की कुईसलेंड यूनिवेस्टी की ये वैक्सीन केंडिडेट ने प्री क्लिनिकल डेपलप्मेंट स्टेज में सफल होने के गुड़ प्रदरशित किये हैं इससे पहले आस्टेलिया ने ब्रेटेन की कंपनी एस्ट्राजेनिका के साथ आक्सफोर्ड यूनिवेस्टी वाली वैक्सीन की खरीदारी के लिए समझोता किया था अगर आक्सफोर्ड की वैक्सीन सफल रहती है तो आस्टेलिया को शिरुआती दिनों में ही सपलाई मिल सकती है आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दे कि आस्टेलिया के प्रधान मंतरी स्कॉर्ट मौरिसन ने हाल ही में ये घोशना की थी कि देश में कोरुणा की वैक्सीन बनाई जाएगी और सब को फ्री में दी जाएगी उन्होंने वादा कि वैक्सीन ऑस्टेलिया की पहुँच में है ये जाए ये उक्सफोर्ड यूनिवस्टी के साथ बनाई जा रही है